फ़त्त जाहरा इसा सब्एंव इस्का मैं उसा करने को जोल्ट करेंगे। को वन्टूट कि अदूस्ट तो इसकी डिर्ट्चिन देखें ख़धो जोगे आप दूसरा इसको मूब करते हैं ये मूब तो ये इसकी क्या है विर्ट यहां पर देखा करें साथ वह आजाता है यहां पर विर्ट है यानि इसकी चुडाई है इसको हम कम ज्यादा करते मैं कहते होंगे जबन की बज़ाइए इसकी हाइट है यहां पर देखे क्या लिका हुआ है हाइट आब हएट भी है यहां पर सेंटी है मैं इसको पार देता हूं प्रेंटी का मतब पॉइंट होता है 35 हो गए आगे देखें इनसेट और फ्रेम इंसाइड और आउटसाइड यह क्या चीज है यह अभी मैं बता देता हूं पहले आप इसका बॉर्डर ले ले जाहां से आप बॉर्डर स्लेक्ट करेंगे रेड कलर का बॉर्डर का लेकिन जब इसका बॉर्डर पॉइंट है इसको मैं का देता हूं फाइब एंटर का देते हैं नहीं आया जब तक हम उपर से इसका बॉर्डर क्या लिखा हुआ है बॉर्डर से पैटर्न नहीं लेंगे आगे इसके बाद पहले इसको देख लेते हैं उसके बाद एंगल है यह पैटर्न आप लेना चाहते हैं आगे यह पैटर्न से यह देखें लेकिन यहां से पैटर्न कलर आप चेंज करेंगे इसी तरह यह हमारा डिवन कंप्लीट हो गया है आप लेते हैं टैक्स बाउप इसको स्लेक्ट करें तो यह देखें इसकी से विर्ट है हाईड को इसने खत्म का दिया यह देखें ठीक है विर्ट को अमकाम कर सकते हैं इस तक तर की बज़ाय में का देता हूं अप्सी खुला हो गया है आप इसी का वो इबार्डर है बार्डर दे सकते हैं तरल कोई से भी आप कर लेते हैं अ है यहां से की बार्डर के लुक करते हैं कर देखिए यहां से बार्डर स्टाइल है यह देखिए यहां मैं इसको पांच की बज़ाएं दस करते हुआ कर देखिए यहां से पैटर्न आप चेंज कर सकते हैं यह वाला देखिए देखिए जो आपकी वाइच उसके मताबर की स्कॉम करते हैं यह एंगल है इसको आप पैटर्न है जो भी आप देना चाहें सोरी मैंने उसको स्लेक्ट किया तो इसलिए यहां से क्लियर होगे बचे आप इसी तरह हम पिक्चर बॉक्स यहां तक रहती है दोनों की कि यह हैट विप्थ है इसकी यह उसका साइज को मूप करते हैं यह देखिए इंसाइड और आउट साइड आउट साइड में क्या होता है आप इसको स्लेक्ट करें यह बाडर के आउट हो जाता है और यह इन हो जाता है यह उसी के अंदर होगा यहां तक लेर हो गया आप यह पिक्चर का है इसका भी वही कलर है सेम आप कलर ले सकते हैं कि यहां से आप कलर चींज कर सकते हैं यहां से पैटर्न आप इसका कोई और ले सकते हैं इसका है इसका भी कलर आप इसका सकते हैं कि यह सारे काम हम यहां से परफॉर्म का सकते हैं इसको वही पॉइंट बढ़ा सकते हैं इसका इसका इंगल हची चींज कर सकते हैं बैग्राउंड वाइट जो रखना चाहते हैं आप यह रेक्टेंगुलर के बाद राउंड नैस है इसका भी ऐसे आप पैटर्न जहां से पैटर्न स्लाइट कर लें कि इसका कर लें कि कलर आप ले सकते हैं ब्लैक की बढ़ाएं इसको भी दस कर दें आप इसी तरह यहमारा क्या आ जाते हैं के नीचे ग्राफिक बाउट इसको भी वही सेम है कि अच्छा यह शिफ्ट के साथ आप तीनों को स्लेक्ट काल सकते हैं मैं चाहता हूं तीनों का एक जैसा कलर दूश्च अ कर दो दूश्च आप तीनों का जाते हैं अब उसके बाद हमारा ग्राफिक्स रह गया है इसको भी हम स्लेक्ट करके वह लिया है उसके बाद हमारा क्या है इनको थोड़ सा उपर चला गया है शिफ्ट के साथ तीनों को स्लेक्शन कर लेते हैं यह की शॉट कीज आप लाजम है याद रखें इसके बगाएर बड़ी परशानी होती है आप नीचे पोलीगान बच गया है और लाइन बच गया है इनको लेदा लेदा वही सेम है इसका आप झाल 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 तो यह हमारा आज काम था कि हमने अपने मुख्तले जो अबजेक्ट्स हैं इनके रिब्बन कैसे लगाने हैं अच्छा यह सारा काम परफॉर्म किया है रिब्बन में असानी होती है लेकिन आप यहां से डबल क्लिक करके भी यह वहीं चीज आ गया है यह जो हमने दिया